Hello my beautiful souls, welcome back to my channel Tarot with Shivi triple eight. Guys, reading को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से बोलना चाहूंगी, गाइस प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये एक जनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, तो आप इस रीडिंग को पॉजिटिव वे में लीजिएगा। जितना आपसे रेजोनेट हो उसे रखिए, बाकी को इग्नोर कीजिए। और गाइस ये एक टाइमलेस रीडिंग भी है, तो जब भी आप इस रीडिंग तक पहुंचेंगे तभी आपसे रेजोनेट करेगी। और ये रीडिंग सभी ज़ोडिएक साइन के लिए, तो आपका जो भी ज़ोडिएक साइन हो ये रीडिंग भी आपसे मैच जरूर करेगी। गाइस ये reading married, unmarried, male, female कोई भी देख सकता है, जेंडर स्पेसिफिक बिल्कुल भी नहीं है। ओके सो गाइज चलिए करते हैं आपकी रीडिंग को स्टार्ट। ठीक है, देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जीज क्या हैं, क्या सोच रहे थे आज के दिन में। ठीक है, कोशिश करते हैं देखने की। Let's see. चलिए गाइज करते हैं आपकी रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं आपके पर्सन की एनर्जीज। ठीक है, आपके पर्सन गाइज स्कॉर्पियो हो सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं देख रही थी गाइज, I think आपके पर्सन को ब्रीदिंग प्रॉब्लम है। ठीक है, मे बी ये वाली एनर्जी मुझे यहाँ पर दिखाई दी है। ओके सो गाइज यहाँ पर ये एनर्जी निकल कर आई है कि आपके पर्सन आज के दिन में कहीं ट्रैवल करने गए थे। ठीक है, मतलब ट्रैवलिंग की एनर्जी मुझे नजर आ रही है, मतलब ये कहीं पर गए थे आज के दिन में। ठीक है, यस गाइज, आज के दिन में आपके पर्सन ट्रैवल कर रहे थे। ठीक है, और uh, इनका जो मूड है गाइस वो मुझे you know थोड़ा सा लाइट लग रहा है, यानी कि आज के दिन में ये ज्यादा ओवर थिंकिंग नहीं कर रहे थे। ठीक है, लाइट थी इनकी एनर्जी आज के दिन में। और यहाँ पर मुझे ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है जैसे ये पर्सन कुछ क्रिएट करने के बारे में सोच रहे हैं, क्रिएटिविटी की एनर्जी नजर आ रही है, जैसे आपके पर्सन कुछ क्रिएट कर रहे हैं या कुछ क्रिएट करने के बारे में सोच रहे हैं। और यहाँ पर मुझे ये भी नजर आ रहा है गाइस कि बहुत अच्छा मैनिफेस्ट कुछ आपके पर्सन कर रहे थे, मतलब एनर्जीज पॉजिटिव हैं। ठीक है, एनर्जीज थोड़ी सी पॉजिटिव नजर आ रही है। यहाँ पर you later भी है। ये गाइस आपके पर्सन ना रिलीज कर रहे हैं चीजों को, ये भी नजर आ रहा है, मतलब टॉक्सिसिटी को ये पर्सन पूरी तरीके से रिलीज कर रहे हैं आज के दिन में। आपके बारे में गाइस ये बहुत ज्यादा अच्छा सोच रहे थे और मुझे म्यूजिक की एनर्जी नजर आ रही है, यानी कि आपसे रिलेटेड सॉन्ग्स आपके पर्सन सुन रहे थे। ठीक है, और आपको इमेजिन कर रहे थे, इमेजिनेशन की एनर्जी यहाँ पर नजर आ रही है, कल्पना कर रहे थे आपको लेकर, ठीक है। मैंने जैसे कहा कि कहीं ट्रैवल कर रहे थे, सो लाइक आपको सोच रहे थे कि आप उनके साथ होते तो कितना अच्छा लगता, समथिंग लाइक इस तरीके की एनर्जी मुझे यहाँ पर फील हो रही है। ये पर्सन कहीं बाहर गए हैं और ये चाहते थे कि आप उनके साथ जाओ, ठीक है, या फिर मैं ऐसे बोलूं कि ये आ, ऐसे इमेजिन कर रहे थे कि आप इनके साथ में हो, ठीक है। ये पर्सन आपको काफी ज्यादा इमेजिन करते हैं गाइस, ठीक है, आप इनकी कल्पनाओं में रहते हो, इसीलिए मुझे स्टार्टिंग में ऐसी एनर्जी आई थी जैसे ये पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हो, आज के दिन में विजुअलाइज कर रहे थे गाइस, ठीक है। ये जिस भी ट्रिप पर गए हैं, जिस जिस भी काम में गए हैं, इनका ध्यान आप पर था गाइस, और ये एक तरीके से आपको मैनिफेस्ट कर रहे थे। यहाँ पर मुझे ऐसा लग रहा है गाइस कि आपके पर्सन गाइस आज के दिन में आपके पर्सन वो पास्ट की मेमोरीज को भी याद कर रहे थे जो भी इन्होंने आपके साथ क्रिएट की हैं जब भी आप दोनों कहीं पर बाहर गए हो, ठीक है। मतलब आप आपकी जो डेट्स रही हैं वो, या फिर जहां पर भी आप लोग कहीं बाहर घूमने गए हो तो उस चीज को लेकर, क्योंकि जैसे मैंने कहा मुझे यहाँ पर आज के दिन में यही एनर्जी दिखाई दे रही है कि पर्सन अपनी जगह से बाहर हैं और इंजॉय कर रहे हैं। मतलब मुझे आज एनर्जीज में कुछ हैवीनेस नहीं नजर आ रही, ठीक है, लाइट एनर्जी है और यहाँ पर you later और एल लेटर दिखाई दे रहा है। सो ये मुझे लव you, ठीक है, ये मुझे ऐसा लग रहा है कि आपसे बोलना चाहते हैं लव you. यहाँ पर गाइज एनर्जीज में ये भी नजर आ रहा है कि पर्सन आज के दिन में you know इनके इंटेंशंस आपको लेकर काफी ज्यादा प्योर थे, ठीक है। प्योर का मतलब है कि ये पर्सन बहुत अच्छे एनर्जीज के साथ आपको याद कर रहे थे और uh, मुझे लगता है गाइस कि इन्होंने उस जगह पर रहकर शायद आपको कॉल मैसेज भी किया होगा, because इस तरीके की एनर्जी यहाँ पर है। जब ये इतना पॉजिटिव फील कर रहे थे सो डेफिनेटली मुझे यहाँ ऐसा लगता है कि इनको आपको कॉल मैसेज करने का मन किया होगा। मुझे यहाँ पर एक एनर्जी जो दिखाई दे रही है गाइस कि ये पर्सन आज के दिन में आपसे सॉरी भी बोल सकते थे, ठीक है, या फिर हो सकता है इस रीडिंग के आसपास बोल दें, क्योंकि आ, इनको अपनी गलती तो रियलाइज होती है गाइस, लेकिन इनको हमेशा ये रहता है कि आप तक पहुंचा कैसे जाए, आप आपको अप्रोच कैसे किया जाए, आप मना ना कर दो, ठीक है, ये डर इनके मन में रहता है। लेकिन आज के दिन में जो इनकी एनर्जीज इतनी लाइट है तो मुझे लगता है कि गाइज आज के दिन में आप लोगों में से कुछ लोगों को सॉरी आपके पर्सन बोल सकते हैं डेफिनेटली, जस्ट because guys कि इनको आपके साथ बिताया हुआ वो पुराना समय काफी ज्यादा याद आ रहा है, ठीक है, और वो पुरानी सारी बातों को बहुत ज्यादा मिस कर रहे हैं और कहीं ना कहीं रियलाइज कर रहे हैं कि आपका जो रिलेशनशिप था वो बहुत ज्यादा खूबसूरत था और अगर उनके एक सॉरी बोलने से या उनके झुकने से ये रिलेशनशिप दोबारा बनता है और वो सारी खुशियां दोबारा मिलती हैं तो झुकने में कोई हर्ज नहीं। ये भी एनर्जीज आपके पर्सन की नजर आ रही हैं।
गाइज इस पर्सन के साथ मुझे एक चीज जो नजर आती है कि नेगेटिविटी साथ में चलती है आपके पर्सन के, ठीक है। ये आपको ना जब भी अच्छे मन से याद करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर काफी लंबे टाइम तक इनके मन में पूरी क्लैरिटी रहती है कि नहीं अब आपके पास वापस जाना है, आपको अप्रोच करना है, आपके साथ कनेक्शन आगे बढ़ाना है। लेकिन कुछ मुझे ऐसा लगता है नेगेटिविटी आ ही जाती है आपके पर्सन के माइंड में जो इनको आगे नहीं बढ़ने देती। या तो गाइज इनके बर्थ चार्ट में प्लैनेट ऐसे हैं आप लोगों के अभी जो इस कनेक्शन में सेपरेशन को क्रिएट किए हुए हैं, ठीक है, इस तरह से भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। Because ये पर्सन ऐसा नहीं है कि आपसे प्यार नहीं करते। समटाइम्स क्या होता है गाइस कि आपकी जो प्लैनेट्स होते हैं उनकी वजह से भी प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, तो यहाँ पर मुझे वही एनर्जी फील हो रही है कुछ। गाइस यहाँ पर सी लेटर है, यहाँ पर एच लेटर है, यहाँ पर we letter है। आपके पर्सन गाइस काफी मस्त मौला इंसान है, ठीक है, हंसमुख टाइप के मुझे नजर आ रही हैं, एनर्जीज ऐसी हैं, या फिर मैं ये कहूँ कि आज के दिन में ये काफी ज्यादा हंस रहे थे, ठीक है, या तो इनकी पर्सनैलिटी ही ऐसी है कि ये काफी खुश रहते हैं, हंसते हैं ज्यादातर और लोगों को भी हंसाते हैं, या फिर ये आज के दिन में काफी इंजॉय कर रहे थे, काफी हंस रहे थे, काफी खुश थे, तो ये एनर्जी भी यहाँ पर मुझे नजर आ रही है। ये गाइस कुछ क्रिएट करने के बारे में भी, जैसा मैंने कहा कि कुछ क्रिएट करने के बारे में भी सोच रहे थे, तो मुझे लगता है कि बिजनेस रिलेटेड हो सकता है ये कहीं पर गए हों आज, ठीक है, कुछ नया काम स्टार्ट कर रहे हैं, लेकिन जो भी है गाइस काफी खुशी के साथ ये चीजों को स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पर आज मुझे अच्छी एनर्जीज आपके पर्सन की नजर आ रही हैं। और गाइस ये आपको ना आ, काफी ज्यादा याद कर रहे थे और आज के दिन में काफी पॉजिटिव वे में ये आपको याद कर रहे थे, ठीक है। मतलब इमेजिनेशन कुछ ऐसी है कि आप आपके साथ घूम रहे हैं, आपके साथ एंजॉय कर रहे हैं, यही सारी चीजें आपके पर्सन विजुअलाइज कर रहे थे। यहाँ पर आज के दिन में आपके पर्सन को आपको रोज देने का भी मन था, यानी कि फ्लावर देने का मन था या फिर कुछ गिफ्ट देने का मन था, क्योंकि मैं यहाँ पर ये देख रही हूँ कि ये पर्सन कुछ ऑफर आपको कर रहे हैं या करना चाहते थे, ठीक है, इस तरह की एनर्जीज भी हैं। इसलिए मैंने कहा गाइस कि आज के दिन में हो सकता है कि आप लोगों को कॉल मैसेज करके आपके पर्सन ने सॉरी बोला हो, ठीक है। और यहाँ पर मुझे ऐसा भी लग रहा है गाइस कि आपके पर्सन इनके जो फ्रेंड्स हैं, ठीक है, इनके जो फ्रेंड्स हैं या जिनके साथ भी ये हैं अभी इस टाइम, उनसे गाइस ये आज के दिन में आपके बारे में काफी अच्छी बातें कर रहे थे, क्योंकि मुझे यहाँ पर एक पॉजिटिव एनर्जी फील हुई है। लाइक वो आपके बारे में बता रहे थे कि आप उनकी लाइफ में क्या हो, क्या आपकी अहमियत है, क्या आपकी वैल्यू है, वो आपसे क्या कितना प्यार करते हैं, इस तरह की भी एनर्जीज हैं, जैसे वो आपके बारे में किसी से बातें कर रहे हों।
मुझे गाइज आज कोई भी थर्ड पार्टी की एनर्जी आप दोनों के बीच में फील नहीं हो रही है। यहाँ पर आपके पर्सन की जो एनर्जीज हैं वो प्योर हैं और सिर्फ आपके लिए हैं। ये एनर्जीज निकल कर आई हैं। ये गाइज आज के दिन में ऐसा भी सोच रहे थे कि इनको आपकी क्लोज आना है, ठीक है, इनके इनको आपकी क्लोज आना है, ये आपके साथ क्लोज आकर कॉन्वर्सेशन करना चाहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर एक एनर्जी, स्पेशल एनर्जी जो निकल कर आई है गाइस कि आपके पर्सन की जिद बनती जा रही है कि उनको आपको पाना है, ठीक है। एक तरह की मुझे यहाँ पर जिद दिखाई दे रही है जो ये पर्सन कर रहे हैं कि इनको आपको पाना है। जैसे मैंने कहा गाइस, ये इंसान आपकी तरफ बहुत झुकाव रखते हैं, ठीक है, और जब भी ये सोचते हैं आपके बारे में, आपके पास आने के बारे में, कुछ नेगेटिविटी है जो you know इनको रोक लेती है, या फिर कुछ ऐसा है जो आप दोनों के बीच में आ जाता है। यहाँ पर गाइस एन लेटर है, एस लेटर है, टी लेटर है। मुझे ऐसा लगता है गाइस कि ये पर्सन काफी कुछ रिलीज कर रहे हैं। यहाँ पर ये जो एनर्जी है वो कहीं ना कहीं एक एक ऐसे पर्सन की नजर आ रही है जो काफी हद तक बैलेंस हो चुका है, या फिर अभी बहुत सारी बातों से ऊपर उठ गया है। मतलब मैं ये बोल सकती हूँ कि अभी आगे बढ़ रहे हैं ये, ठीक है, पुरानी बातों को पीछे छोड़कर रिलीज की एनर्जी, यानी कि ये पर्सन हील हो रहे हैं। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो काफी हद तक हील हो गए हैं, तो उनके पर्सन की भी हीलिंग यहाँ पर चल रही है। उनके पर्सन की भी मुझे यहाँ पर एनर्जी ऐसी दिखाई दे रही है जैसे वो भी हील हो रहे हैं, अब वो भी आ, ऐसी एनर्जी से ऊपर उठ रहे हैं। ये एनर्जीज मुझे यहाँ पर आज के दिन में दिखाई दे रही है, जैसे ये अपनी लाइफ में अबंडेंस को मैनिफेस्ट कर रहे हैं, अच्छी अच्छी चीजों को अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है, घूम रहे हैं, लाइफ एंजॉय कर रहे हैं। सो जितनी भी मेरे व्यूअर्स हैं जो इसी एनर्जी में हैं, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हैं, वो भी घूम रहे हैं, ठीक है, जाते हैं वेकेशंस पे जाते हैं और अपनी लाइफ को फुल ऑन एंजॉय कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आपके पर्सन भी यहाँ पर यही एनर्जीज में हैं और ये भी काफी हद तक हील हो चुके हैं, ठीक है। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा इस कितने लोग हैं जो अपने आप को पूरी तरीके से बैलेंस्ड महसूस करते हैं और हील हो चुके हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो एनर्जीज निकल कर आई हैं वो मुझे यही बता रही हैं। चलिए गाइस कुछ कार्ड से लेते हैं। ओके, प्लीज एंजल्स गाइड कीजिए।
Please angels guide कीजिए मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की Current Feelings क्या हैं। Four of Swords, Four of Cups, Ace of Cups, Queen of Swords, Three of Cups, High Priestess. यहाँ पर गाइज एनर्जीज ये निकल कर आई हैं कि ये पर्सन आ, ये पर्सन गाइज यहाँ पर मुझे लग रहा है कि आज के दिन में वास्तव में एंजॉय कर रहे थे, ठीक है, एंजॉय कर रहे थे। और ये यहाँ पर फोर ऑफ कप्स की एनर्जी निकल कर आई है। अभी भी लगता है गाइस कि कुछ लोग के पर्सन रेडी नहीं हो रहे हैं इस कनेक्शन के लिए, लेकिन ये अपनी लाइफ में तो एंजॉय कर रहे हैं, मतलब इन्होंने अपनी लाइफ में तो बैलेंस बना लिया है, ठीक है। और यहाँ पर मुझे एस ऑफ कप्स की एनर्जी भी दिखाई दे रही है। मुझे दिखाई दे रही है कि यहाँ पर आपके पर्सन के मन में ये चीज है कि उनको आपको लव ऑफर करना है, ठीक है। अब यहाँ पर ऐसा है गाइस कि कुछ लोग के पर्सन ऐसे हैं जो अपने इंट्यूशंस को काफी ज्यादा फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, और उनको जो भी डिवाइन गाइडेंस मिल रही है, एंजल गाइडेंस मिल रही है, उनको काफी ज्यादा फॉलो कर रहे हैं। तो उनके मन में ये चीज आ रही है कि आज नहीं तो कल उनको आपको कमिटमेंट देनी है, उनको आपको ये लव ऑफर देना है, उनको आपके साथ न्यू बिगनिंग करनी है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एक एनर्जी यहाँ पर ये भी निकल कर आई है कि ये पर्सन आज के दिन में काफी ज्यादा एंजॉय कर रहे थे फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। और you know एक तरीके से मैं ये भी बोल सकती हूँ कि खुश थे आज के दिन में आपके पर्सन। और यहाँ पर फोर ऑफ कप्स की एनर्जी दिखा रही है कि अभी भी हो सकता है इन्होंने आपको रिस्पॉन्स ना किया हो, ठीक है, आज के दिन में भी हो सकता है इन्होंने आपको कॉल मैसेज ना किया हो, लेकिन मुझे एनर्जी ऐसी लग रही है कुछ लोग के पर्सन कर देंगे, ठीक है। जो अपने इंट्यूशंस को फॉलो कर रहे हैं, जो पूरी तरीके से अलाइनमेंट में है, वो यहाँ पर आपको आज के दिन में एक ऑफर कर सकते हैं, न्यू बिगनिंग ऑफर कर सकते हैं। लेकिन अगर अभी भी आपके पर्सन आपको ऑफर नहीं कर रहे हैं, ठीक है, हालांकि ये मुझे दिखाई दे रहे हैं कि अपनी लाइफ में अच्छा कर रहे हैं, ठीक है, हील हो चुके हैं और बैलेंस्ड हैं, लेकिन गाइज ये अगर अभी भी एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं या इनका अभी भी आपको कोई कॉल मैसेज नहीं आ रहा है, तो जस्ट uh, मैं इतना ही बोलना चाहूंगी गाइज कि आप थोड़ा सा वेट और करिए, क्योंकि आज की जो एनर्जीज निकल कर आई हैं वो पॉजिटिव है इस इंसान की, ठीक है। तो ये पर्सन अभी चीजों को समझ रहे हैं, ठीक है। अभी कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि पूरी तरीके से थर्ड पार्टी इस कनेक्शन से गई नहीं है, ठीक है, इसीलिए आपके पर्सन एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। लेकिन जो भी हो गाइस, ये थर्ड पार्टी रिलीज होगी आप दोनों के बीच से, क्योंकि इस पर्सन को इसके इंट्यूशंस काफी ज्यादा you know guide करने की कोशिश कर रहे हैं कि इनको किस तरफ जाना है और ये किस तरफ जा रहे हैं, ठीक है। uh, इसीलिए आपके पर्सन को हील किया जा रहा है ताकि वो खुश होकर डिसीजन ले सके, किसी मजबूरी या फिर किसी के बात सुनकर नहीं। यहाँ पर क्वीन ऑफ सोर्ड्स से ये दिखाने की कोशिश कर रही है कि अभी भी कुछ है आप लोगों के बीच में, या फिर मैं कहूँ कि अभी भी थर्ड पार्टी पूरी तरीके से रिलीज नहीं हुई है आपके कनेक्शन से, आपके पर्सन रिलीज करने की कोशिश कर रहे हैं। सो हो सकता है कुछ लोगों के लिए थोड़ा समय और लगे यहाँ पर, लेकिन ये बहुत जल्दी ही रिलीज होगी क्योंकि आपके पर्सन अब अपनी एनर्जीज में आ रहे हैं, खुश हो रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। सो, कहीं ना कहीं इनके इंट्यूशंस इनको काफी ज्यादा गाइड कर रहे हैं और अपनी इंट्यूशंस को सुनकर ही गाइज ये आपके पर्सन आपके पास आएंगे। फिलहाल तो मुझे लग रहा है कि कुछ नया स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे थे और उस पर इनका फोकस है कि उसमें हार्डवर्क करना है। चलिए गाइस इस रीडिंग को क्लैरिफाई करते हैं। प्लीज एंजल्स क्लैरिफाई कीजिए इस रीडिंग को। Comparison and control and patience, okay, abundance. यहाँ पर गाइस यही नजर आ रहा है कि ये पर्सन ने पेशेंस बनाया हुआ है फिलहाल में, ठीक है। और कंपैरिजन तो आपका कर ही रहे हैं गाइस, ये बहुत लंबे टाइम से थर्ड पार्टी और आपको कंपेयर कर रहे थे, ठीक है। और तो कंपैरिजन की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है और इनका फोकस अबंडेंस के ऊपर भी है, ठीक है। फिलहाल तो आपके पर्सन ने कंट्रोल कर रखा है, यहाँ पर है ऐसा कार्ड कंट्रोल का, तो हो सकता है कुछ लोग के पर्सन आपको कॉल मैसेज ना करें यहाँ पर, वो अभी भी अपने आप को कंट्रोल कर रहे हैं, अभी भी उन्होंने और पेशेंस बनाया हुआ है और उन्हें क्लैरिटी की नीड है और उन्हें अपनी लाइफ में क्लैरिटी चाहिए, चीजों को और एनालाइज करना चाहते हैं, उसके बाद आपकी तरफ बढ़ेंगे। लेकिन अबंडेंस पर गाइज ये नजर आ रहा है कि इनका पूरा फोकस है, ठीक है। ये चीजें यहाँ से दिखाई दे रही हैं। Let's see guys आज के दिन में क्या निकल कर आते हैं। अल्फाबेट्स काफी सारे आ गए। ए लेटर है, एफ लेटर है, सी लेटर है, कैंसर, फोर नंबर है, एक्वेरियस, पियर्सिंग्स, थ्री नंबर है, एरीज, एन लेटर है, tattoos, dark skin, G G letter है। आपके पर्सन मैसेज दे रहे हैं I am planning to take action soon. आपके पर्सन कह रहे हैं I am planning to take action soon, जल्दी ही एक्शन लेने के लिए मैं प्लान प्लानिंग कर रहा हूं, ठीक है। ये पर्सन आपके मैसेज दे रहे हैं। I love you for all that you are, all that you have been and all you are yet to be. I am in love with every moment I spend with you. So guys ये हैं आपके पर्सन के मैसेजेस। I hope आपको ये रीडिंग पसंद आई हो। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो गाइज प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you guys.